बॉलिवूट के अभी नेता सल्मान खान बॉलिवूट का एक बड़ा नाम है उन्हें बॉलिवूट को एक नहीं बल कि कई सुपर हिट और ब्लॉक बस्टर फिल्में दी है सल्मान ने अपने फिल्मे करियर में काफी उतार चड़ाओं के बाद ये सफलता पाई है आज हम आपको सल्मान खान के बारे में 20 ऐसी बाते बताएंगे जो साथ आप नहीं जानते होंगे और अगर आपको माव वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड सेर जरूर करिएगा सल्मान खान का जम 27 दिसमबर 1965 को मद्य प्रदेश के इंदौर सेर में हुआ था सल्मान खान का पूरा नाम अब्दूर रासी सलीम सल्मान खान है और उनके पिता का नाम सलीम खान है जो की फिल्म इंडेस्ट्री के जाने माने लेखक है नमबर टू, आज की समय में सलमान खान बॉलिवूट के पेहत पॉपुलर स्टार हैं, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि सलमान एक्टर ने बलकि एक फिल्म डिरेक्टर बनना चाहते थे नमबर थ्री, सलमान ने अपनी फिल्मी करियर की सुरवात 1988 में फिल्म बीबी हो तो ऐसे से की थी, इस फिल्म में उन्होंने एक छोटा सा सपोर्टिंग रोल की भूमिका निबाई थी, हलाएंकि यह फिल्म बॉक्स आफिस पे हिट नहीं हुई, लेकिन फारुक सेक और रेख जैसे सितारों के भी, सलमान ने लोगों का ध्यान अपनी और आकर सित करने में सफल रहे है 4. 1989 में As A Hero सलमान की पहली फिल्म मैंने पैर किया रिलीज हुई, उस समय फिल्म के डिरेक्टर्स को भी इस बात का अंदाजा नहीं तक कि यह फिल्म सुपर हिट सावित होगी, इसलिए सलमान के इस फिल्म में प्रिंस का कर्चा बताते हुए, बहुत कम प्रिंस और पचार क के साथ इसे कुछी जगर रिलीज किया गया, बात में जब यह फिल्म सुपर हिट सावित हुई तो इस फिल्म में प्रिंस ये संख्या बढ़ाई गई, बॉल्यवूट के मोस्ट एलिजबल बैसलर कहे जाने वाले सर्मान खान आज सिंगल नहीं होते, अगर संगीता बिजल बिजलानी और सल्मान खान साल 1986 में एक दूसरे के करीबाई और करीब 8 साल तक एक दूसरे को डेट किया, और बात यहां तक पहुँच गी थी कि साथी की तारीक भी तैह हो चुकी थी और साथी के कार्ट भी छप चुके थे इंडिया टूडे रिपोर्ट के मताबिक 27 मैं 1994 को दूनों की साथी होने वाली थी, लेकिन बात नहीं बनी और किसी वज़र से साथी तूट गई, वहीं करन जोहर के पॉपलर चैर्ट सो कौफे विद करन में सल्मान खान ने इस बात को कबूल किया था कि संगीता बिजलानी इसे सल्मान खान की नजरीकियों का पता चला तो उन्होंने साथी से मना कर दिया, सल्मान से रिस्ता खत्म करने के बाद संगीता ने क्रिकेटर मौमाद अजुदीन से साथी कर ली जब रनवीर कपूर फिल्मों में नहीं आया थे तब सल्मान और रनवीर एक नाइट किलब में उलज बैटे थे, दोनों में मारपीट भी हुई थी और अगले दिन अपने पिता सलीम खान के कैने पर सल्मान ने रिसी कपूर के गर जाकर माफी भी मांगी थी नमबर नाइन, बॉलिवूट के दोनों सबसे पॉपलर स्टार सारुक और सल्मान के आपसी रिस्ते आज भले ही बहुत अच्छे हों लेकिन एक दोर ऐसा था कि जब ये दोनों स्टार से एक दूसरे की सकल तक देखना नहीं चाहते थे दरसल 2008 में केटरिना कैफ की जम दिन पार्टी में सल्मान और सारुक में किसी बात को लेकर बहस हो गई थी जिसके बात दोनों में कुछ सालों तक बातचीत बन रही फिर एक इफ़तार पार्टी में सल्मान ने पहल करते हुए सारुक को गले लगा दिया जिसके पाद दोनों ने कड़वी बातों को भुला दिया, इसके बाद सलमान के सोब बिग बॉस में सारुक अपनी मूवी दिलवाली का प्रचार भी करने गए थे सलमान की एंजियो बिग यूमन के होते वे भी सलमान अभी वी से कई अलग चैरिटी वर्क करते हैं जैसे 2012 में यूपी में एक सूटिंग के दौरान उन्हें पता चला कि जेल में कई ऐसे लोग है जिनोंने अपनी सजा तो पूरी कर ली है लेकिन पैसे ना होने की विज़े से वो अपना जुर्माना नहीं भर पा रहे हैं जिसके करण उन्हें जेल में ही रखा जा रहा है तो सलमान ने एक एंजियों को 40 लाग रुपर डोनेट किये जिसमें 4000 कैजियों को 63 जेलों से रिहा कराये गया नमबर 11 2005 के बाद सलमान की कई फिल्म में फ्लॉप हुई जिन में बाबुल, सलामेज, कौट तुसी, ग्रेट हुई, युगराज, शीरोस थी लगबक 4 साल तक उनकी फिल्म में लगातार फ्लॉप हो रही थी और यह माना जा रहा था कि उनका करियर खत्मोने की कगार पर है लेकिन पार्टनर, वॉन्टेड, दबंग, एक था, टाइगर, बॉडिगाड, बजंगी भायजान जैसे फिल्मों ने उन्हें फिर से हिट कर दिया और उनकी फिल्मों ने सफलता की नई परिवासा लिखी और इस समय सलमान खान को बॉल्लूट का सबसे बड़ा स्टार माना जाता है करीना ने जब सलमान की फिल्म दबंग 2 के लिए एक आइटम सौंग किया था तो इसके लिए करीना ने कोई पैसे नहीं लिये थे तो सलमान खान ने उन्हें BMW कार गिफ दी थी नमबर 13, सलमान खान को फिल्म इंडिस्टी का गॉड़ फादर भी माना जाता है उन्होंने कई स्टार, किट्स और नॉन फिल्मी बैग्राउंड परसनाल्टी को बॉल्लीवूट में लॉंच किया है जिसमें सुनाची सिनहा, डेजी सा, सूरज पंचोली, जरीन खान और भूमी का चावला है जो आज सलमान के चांस देने से बॉल्लीवूट इंडिस्टी में जानी जाती है सलमान ही बॉल्लीवूट में एक ऐसे अक्टरस हैं जिन्होंने बहुत सारी फिल्म नई एक्टरस के साथ की है और उनसे जब इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि मेरा हमेशा से मानना रहा है कि न्यू कमर्स को चांच जरूर देना चाहिए क्योंकि एक टाइम पर मुझे भी किसी ने चांच दिया था सलमान अपने हाथ में ब्लू कलर के स्टोन वाला ब्रसलेट पहनते हैं यह ब्रसलेट सलमान को उनके फादर ने 2002 में दिया था जो कि इनकी लाइफ और कर्येร का बहुत ही मुश्किल वक्त था सलमान बताते हैं कि यह ब्रसलेट उनके लिए बहुत ही लखी है यह तो हम सभी जानते हैं कि सलमान खाण को पेंटिंग का बहुत सौक है पेंटिंग सलमान की होवी भले ही हो लेकिन जब वह कुछ भी पेंट करते हैं तो वह उसमें पूरे जुनों से जुट जाते हैं और यही नई सलमानी थे जिनोंने जैहो का पोस्टर भी पेंट किया था सल्मान की पेंटिंग की बिक्री से जो भी पैसा आता है वह चैरिटी में जाता है विवादों से भी सल्मान का खास नाता रहा है 28 सितमबर 2002 में मुंबई में उनकी कार ने फुटपात पर सुर्वे चार वक्तियों को खुचल दिया था जिसमें से एक की मृत्य हो गई थी हिट एंड रनका के इस लंबे समय तक चला और करीब 13 साल बाद उन्हें इस से रहात मिली 18 सल्मान खान को फिल्मों में किसिंग सीन देना पसंद नहीं क्योंकि उनका कहना है कि इस तरह के सीन्स के कारण परिवार के साथ फिल्म देखना मुश्किल हो जाता है और यह उनका खुद का अनुबह है 19 सल्मान को सोप कलेट करने का बहुत सौक है उन्हें हरबल और एंटी एक्साइट सोप इतने पसंद है कि जब भी वह फॉरन ट्रेवल करते हैं तो वह उस जगह से सोप जरूर खरीते हैं 20 सल्मान के पिता सलीम खान ने दो साधिया की है सल्मान की मा हिंदू है और दूसी मा क्रिस्चन है सल्मान के गर में हर तो हर बड़ी धूमदाम से मनाय जाता है और इसलिए सल्मान अपने परिवार को मिनी इंडिया भी कहते है दोस्तों आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं कि आपका बॉलिवूड में फैर्विट एक्टर कौन है